Madhya Pradesh में होने जा रहे विधानसभा चुनाव को लेकर सियासी बाजार गर्म है। सभी पार्टियों में दल बदल का खेल शुरू है। इस बीच एक बड़ी खबर सामने आ रही है। खबर यह है कि कांग्रेस पार्टी छोड़ भाजपा की सदस्यता लेने वाले पूर्व विधायक abhay mishra एक बार फिर से भाजपा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिए हैं। abhay mishra ने भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा को एक पत्र लिखा है, जिसमें उन्होंने पार्टी छोड़ने की बात कही है। abhay mishra का यह पत्र सोशल मीडिया में खूब सुर्खियां बटोर रहा है। श्री मिश्र द्वारा भाजपा से इस्तीफा दिए जाने के बाद एक बार फिर से सियासी बाजार गर्म हो गया है। अब कयासों का दौर शुरू हो गया है। कयास यह लगाए जा रहे हैं कि पूर्व विधायक abhay mishra कांग्रेस पार्टी की टिकट पर रीवा अथवा सिमरिया विधानसभा से बतौर प्रत्याशी मैदान में उतर सकते हैं। हालांकि अभी कुछ भी स्पष्ट नहीं है, लेकिन यह जरूर साफ है कि abhay mishra अब भाजपा से अपना नाता पूरी तरह से तोड़ चुके हैं। बता दें कि abhay mishra पहली बार 2008 में सिमरिया विधानसभा से विधायक बने थे, जबकि 2013 में उनकी पत्नी neelam mishra सिमरिया विधायक से भाजपा की टिकट पर विधायिका बनी थी। 2018 के चुनाव में abhay mishra भाजपा छोड़ कांग्रेस में शामिल हो गए थे और उन्होंने रीवा विधानसभा सीट से चुनाव लड़ा था, जिसमें उन्हें पराजय का सामना करना पड़ा था। ज्ञात हो कि कुछ माह पहले abhay mishra पत्नी neelam mishra के साथ भाजपा में शामिल हुए थे। इस दरमियान श्री मिश्र ने कहा था कि कांग्रेस की रीति नीति उन्हें अच्छी नहीं लगती है। तब उन्होंने यह भी दावा किया था कि पूर्व मुख्यमंत्री व प्रदेश अध्यक्ष कांग्रेस कमलनाथ द्वारा उन्हें टिकट के लिए इशारा किया गया था। बावजूद इसके वह भाजपा की सदस्यता ले लिए थे। सदस्यता के दौरान उनकी पत्नी व पूर्व विधायक neelam mishra भी भाजपा में आ गई थी, जिसे लेकर अटकलें लगाई जा रही थी कि सिमरिया विधानसभा में चेहरे का बदलाव होगा। हालांकि बीजेपी की अभी पांचवी सूची जारी नहीं हुई है। बावजूद इसके पूर्व विधायक abhay mishra ने मुख्यमंत्री सहित अन्य नेताओं पर वादा खिलाफी का आरोप लगाते हुए भाजपा को अलविदा कह दिया है। मीडिया से बातचीत में श्री मिश्र ने कहा कि अब वह कांग्रेस पार्टी व कमलनाथ के साथ है। पार्टी व हाई कमान द्वारा उन्हें जो भी दायित्व सौंपा जाएगा उसका वह पालन करेंगे।